आज हमारे पास है HP M10 wired mouse और जस्ट आज की वीडियो के तरह में इसकी unboxing करने वाले हैं और वीडियो के एंड में जाके आपके साथ में कुछ अपने personal thoughts और personal opinions आपके साथ इस mouse को लेकर शेयर करने वाला हूं तो वीडियो को पूरा end तक देखेंगा और सबसे पहले आपको एक चीज़ कर दो इस mouse को लेके कि आज जो वीडियो के अंदर हम unboxing करने जा रहे हैं यह जो mouse है यह copy version है यह original mouse नहीं है मैंने काफी search किया था market के अंदर लेकिन मुझे इसका जो original version है वो नहीं मिला हो सकता है वो discontin price को लेकर बात कर लें तो इस mouse की जो price है आपको पाकिस्तानी market के अंदर थ्री हंड्रेड नाइंटी नाइन जो रूपीज है उसकी देखने को मिल जाएगी अगर आप इसको पर्फॉर्मेंस है वो देखने को मिल जाएगी तो वीडियो को करते हैं लेकिन से पहले अगर और शेयर दरू करते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और इसका बॉक्स आपको कुछ इस सवाज़ा से देखने को मिल जाता है और यहां पर इंग्लिश और चाइनीज लैंगवज के ओपर आगास की आपको जो डिटीयल मेंशन हो जाती है और यहां पर आपको वन थ 10 और बागी सारे जो ऑपरेटिंग सिस्ट्रम है उसके साथ यह वर्क करने वाला है और बैक सेट के ओपर आ जाएं तो यहां पर एक काफी दा इंट्रस्टिंग चीज मेंशन की गई है जो के वन यह की लिमिटेट वारेंटी है और यह कॉपी वर्जिन है तो इसके अंदर आपको जो वारेंटी है एच्पी की तरफ से आपको देखने को नहीं मिलेगी अगर आपको किसी से भी पर्चेस करते हैं तो आपको जो लिमिटेड वारेंटी है दो या तीन दिन की वह डैफिनेटी अगर वह क्लेम करते हैं तो उसकी वारेंटी आपको मिल जाएगी अधर यहाँ पर जल्दी से open कर लेते हैं इसके box को जैसी इसको open करते हैं इसके box को यहाँ पर हमारे पास जो एक simple सा mouse है वह आपको देखने को मिल जाता है इसको यहाँ से इसका जो wrapper है इसको यहाँ पर रिमूव कर लेते हैं फाइनली हमारे पास जो माउस अब आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है जो कि ब्लैक कलर के अंदर है और मैट फिनिश के साथ ही आता है और ग्लॉसे लुक भी जो है वह आपको थोड़े सा जो डिजाइन है यहां पर आपको प्रवाइड करके देने वाला है यहां अब यहां पर बशक्ताँ देखने को तो नहीं मिली इस के अपर बात कर लेंए इसके बॉक्स के अंदर यहां पे आपको एक जो वारंटी है वो तो देखने को नहीं मिलती यहां पर आपको एक simple documentation है जो के English और Chinese language के अंदर है वो आपको देखने को मिल जाएगी और अब बात कर लेते हैं कुछ मेरे personal thoughts और मेरे personal opinions को लेके इस mouse के उपर तो मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ के लिए कर दूँ कि जो unboxing की वीडियो आपने देखी थी यह काफी टाइम पहले मैंने record कर ली थी जब मैंने इस mouse को purchase किया था लेकिन यह जो intro और outro की वीडियो है यह मैं काफी टाइम बाद record कर रहा हूँ इस mouse को मैं काफी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ almost मुझे दो अफ़ते से ज्यादा हो गए है और मेरा जो personal thoughts से इस mouse को लेकर वी यह है कि अगर आप especially graphics का का काम करना चाते है इस mouse के उपर फोटोशॉप illustrator यह सारे अगर आप software इस करना चाते तो इसके लिए में ज्यादा recommend नहीं करता क्योंकि मुझे personally बहुत जादा problem fix करने को मिली है इस mouse के उपर इसके अलावा अगर आप normal office work के लिए इसको purchase करना चाते है या फिर day to day life के अंदर एक casually अगर आपने काम करना है computer के उपर तो इतना ज्यादा बुरा mouse नहीं है जिस price range के अंदर आता है उसके अंदर आपको काफी ज़्यादा अच्छे जो overall performance आपको provide करके देने तो वीडियो अच्छे लेगी तो आप इसमें को लाइक कर दें शेयर कर दें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें अगर आप इसको purchase करना चाते हैं लिंक आपको सारे description माउस को मिल जाएंगे और वहाँ से जाके purchase कर सकते हैं तो मिलेंगे किसी